आने वाले सभी भक्त साधक कुछ न कुछ अपनी जिज्ञासा लेके आते हैं। मेरा जो अनुमान है वो यही है कि हर व्यक्ति को कोई न कोई दुख है और उस दुख से प्रत्येक प्राणी छूटना चाहता है। किसी भी प्रकार का दुख हो है, लेकिन है सबको, और उस दुख से हर प्राणी छूटना चाहता है। दुख का कारण का तलाश नहीं करते कि ये दुख उत्पन्न कहां से हुआ है, ये दुख आया कहां से। महाराज तुलसीदास ने कहा है कि अस प्रभु हृदय असत अभिकारी, सकल जीव जन दीन दुखारी। वो प्रभु सभी प्राणियों के हृदय में निवास करता है, फिर भी प्रत्येक प्राणी दुखी है, उसका कारण क्या है? संसार में तो आप सुख खोज ही रहे हो और ईश्वर को भी संसार में खोज रहे हो कि कहीं हरिद्वार, द्वारका, काशी, मथुरा, वृंदावन इत्यादि नहीं नदी जलाशयों में वो ईश्वर मिल जाए और हमें कोई दुआ या आशीर्वाद दे देगा और हम सुखी हो जाएंगे। ऐसा असंभव हम सोचते हैं, जबकि उसके लिए हमें क्या करना चाहिए? हमारे कर्मों के ऊपर सब कुछ निर्भर करता है। जैसा आप करके आए हो वैसा भोगना ही पड़ेगा। सदगुरु कबीर साहब, महात्मा बुद्ध, कितने संत ऐसे यहाँ हुए इस पृथ्वी पर जिन्होंने साफ कहा है कि हे मानव, कि तेरे कर्मों से बड़ा इस संसार में कोई भी चीज नहीं है। दो चार दिन पहले की बात है, हमारे आश्रम पर गुड़गांव के मारुति सुजुकी एजेंसी के मैनेजर आए, बात करने लगे कि हम गाड़ी में हर चीज लगाते हैं, सारी चीजें फिट करके, इंजीनियरों से टेस्ट करके और रोड पे छोड़ देते हैं। अच्छा योग्य ड्राइवर भी बैठता है, लेकिन फिर भी एक्सीडेंट हो जाता है। और वो पढ़े लिखे इंजीनियर कह रहे हैं कि फिर ऊपर वाले की मर्जी।
मैंने उनसे कहा कि वो ऊपर वाला कहाँ रहता है? क्या इस पांडाल के ऊपर है, कहीं छत के ऊपर है, या कहीं बादल में है, या किसी पेड़ के ऊपर है? वो ऊपर वाला है कहाँ? कि है महाराज जी, मुझे इससे ज्यादा पता नहीं, लेकिन ऊपर वाला है। उस ऊपर वाले का ही तो पता लगाना है कि ऊपर वाला कौन है, किसे ऊपर वाला कहा गया है, वो विधाता कौन है जिसके लिए सारा संसार दौड़ लगा रहा है, भाग रहा है, भाग रहा है। दौड़ थी क्या धोखा मिट्टिया, चीज थोड़ की थोड़। चीज तो ठौर है, उसी जगह है, लेकिन हम दौड़े जा रहे हैं ऊपर वाले की तलाश में। तुलसीदास ने यहाँ एक बहुत अच्छी चौपाई भी कही है कि कर्म प्रधान बेसुरच राखा, जो जस करे सो तस फल चाखा। कर्म की प्रधानता बताई उन्होंने पूरे विश्व में सबसे प्रधान, सबसे ऊपर आपके कर्म हैं। आप अपने कर्मों की मार से बच नहीं सकते हो। हजार गायों में बछड़ा अपनी माँ को ढूंढ लेता है, इसी प्रकार आप जितने भी जन्म लोगे, जहां जहां जैसे जैसे कर्म करके आए हो, आपको आपके ही कर्म खोज लेंगे, और वैसा ही कर्मों को ही संस्कार कहते हैं। उस हृदय में निवास, उस आत्मा चेतन जीव को हम न समझकर उसे नदी जलाशयों में ढूंढते हैं और कर्म खराब करते हैं। हमने हिंदू या मुस्लिम या सिख या ईसाई धर्म मान रखा है, जबकि धर्म ये नहीं, धर्म है मानव धर्म, जीव के ऊपर दया करने का धर्म। यदि जीव के ऊपर दया नहीं है तो आप धार्मिक नहीं हो, आध्यात्मिक नहीं हो। गुरुदेव ने एक भजन इसी जगह लिखा है कि ये मन भजो सुबह और शाम, बनी दिल मस्जिद आलीशान। ये मन भजो सुबह और शाम, बनी दिल मस्जिद आलीशान। वो मंदिर या मस्जिद कहीं दूसरी जगह नहीं है, ये आपके हृदय में है। बसर की शक्ल अंधों को क्या मालूम होता है, ये वो आईना है जिसमें खुदा मालूम होता है।
शरीर रूपी, ये मानव शरीर रूपी वो आईना है जिसी, जिस आईने में आप खुदा को पहचान सकते हो, प्राप्त कर सकते हो। क्यों जाए हिमालय चीजे, क्यों कावे की टिकट खरीदे, क्यों क्यों हिमालय में भटक रहा है पहाड़ों पे। जैसे हिरन फिरे हैरान, बनी दिल मस्जिद आलीशान। ये मन, हे मानव, मेरे भक्तों, सज्जनों, उस मालिक को खोजना है तो आपके हृदय में वो बैठा हुआ है, उसके लिए बाहर कहीं भटकने की जरूरत नहीं है। जैसे हिरन रेत में पानी को देखता है, मृग तृष्णा बोलते हैं जिसे, और भागता है, और वो रेत की तृष्णा पानी उसे ऐसा लगता है कि आगे चला गया, फिर भागता है, भागते भागते उसी रेत में अपने प्राणों को दे देता है, पानी की बूंद नहीं मिलती है। इसी प्रकार हम सभी को ज्ञान, ध्यान, भजन यदि प्राप्त करना है तो सिर्फ सदगुरु की शरण में आ जाओ, गुरुदेव आपके अंदर ही लखा देंगे, दिखा देंगे, बता देंगे, समझा देंगे। काम क्रोध मद लोभ लुटेरे, जन्म जन्म के दुश्मन तेरे। काम क्रोध मद लोभ लुटेरे। हम दुश्मन अपना पड़ोसी को बताते हैं, भाई भाई को दुश्मन बताता है, गांव वाले एक दूसरे गांव वाले को दुश्मन बताते हैं, लेकिन कभी ध्यान नहीं दिया कि मेरे ही काम क्रोध लोभ मोह अहंकार ही सबसे बड़े शत्रु हैं जो मेरे ही अंदर बैठे हुए हैं। इन्हीं को समझना है और इन्हीं को रूपांतरित करना है। वो तो रहेंगे ही। कल सदगुरुदेव ने कितना अच्छा बताया था कि आप बगुला थे, सत्संग सुनकर हंस हो गए, कौआ थे कोयल हो गए। काम क्रोध लोभ मोह ये तो मेरे शरीर के अवयव में भले ही बने रहे, लेकिन रूपांतरित हो जाता है। आप पर वो हावी नहीं होंगे। ए मन भजो सुबह और शाम, बनी दिल मस्जिद आलीशान। दिन रात करी है कमाई, ऊंचे महल दिए चिन्हबाई। दिन रात हमने अपने घर परिवार में दिन रात इतनी मेहनत की, दो दो तीन तीन मंजिल खड़ी कर दी। तेरी हो गई कमर कमान, बनी दिल मस्जिद आलीशान। तब तक कमर बिल्कुल तीर कमान सी हो गई, झुक गई। करते करते कमाई उन्हीं संतानों के लिए, परिवार के लिए। और परिवारीजन आपकी संतान अंतिम समय क्या कह देती है कि मेरे लिए आपने कर क्या दिया है। बताया था गुरुदेव ने कि माता पिता को संतान को पालने में कितनी लागत लगती है, उस संतान को एक झटके में कह देता है कि आपने मेरे लिए कर ही क्या दिया है। उनकी तो कमर कमान हो गई, तीर कमान बन गई, और वो कहते कि मेरे लिए कर क्या दिया है। तेरी खाल सूख गई तन की, सूरत हो गई है बंदर सी। ये खाल सूख गई तन की, सूरत हो गई है बंदर सी। तब सामल से करी सलाम, बनी दिल मस्जिद आली शान। तब सत गुरु से करी सलाम, बनी दिल मस्जिद आली शान। हे मन, हे बंदे, हे मन भजो सुबह और शाम, बनी दिल मस्जिद आली शान। हे मन, कब करते हैं सलाम? संतों की शरण में कब आते हैं? जब गर्दन भी इधर उधर हिलने लगी है, कान में श्रवण शक्ति खत्म हो गई, आंखों में दृष्टि खत्म हो गई, सत्संग पांडाल तक आने की क्षमता नहीं रही, तब आप कहो कि गुरुदेव मुझे पार कर दो। गुरुदेव के अंदर या उनके हाथ में कोई जादू की छड़ी नहीं है जो आपके चेहरे पर घुमाया और आप पार हो गए। आपको सत्संग में बैठ के संत पुरुषों की एक एक वाणी को पीकर सिर्फ ये ध्यान देना है कि मेरे कर्म कांड क्या है। तन से सेवा, धन से दान और मन से ध्यान, ये तीनों चीजें चाहे साधु हो चाहे गृहस्थ हो, सबके लिए जरूरी है। ये तन मुझे मिला है, ये पांच तत्व का पुतला कि छित जल पावक गगन समीरा, पंच रचित ये अधम शरीरा। ये पांच तत्व का पुतला अधम है, मरा हुआ है, मृतक है, जिसे हम मुर्दा कहते हैं।
इसमें जो चेतन जीव है, जब वो ही निकल जाता है तो हम उस व्यक्ति को बॉडी, लाश, मिट्टी, अन्य अन्य नामों से पुकारते हैं। इस पुतले के अंदर जो मुझे जिंदा किए हुए है, जिससे मेरे बोलने की क्षमता आई, सुनने की शक्ति आई, उस चेतन जीव को जब तक आप नहीं समझोगे। और इस शरीर धारण किया है हमने अपने माता पिता से, इस शरीर धारण करने का यदि लाभ और जन्म सफल करना ही चाहते हो तो इससे सेवा करो। माता पिता की सेवा, गुरुजनों की सेवा, घर में वृद्धों की सेवा, जो भी रिश्ते में आपके बड़े छोटे हैं उनकी शरीर से सेवा कर लो जीते जी, नहीं तो मुर्दा होके दो मुट्ठी राख में बदल जाओगे और इससे ज्यादा कुछ नहीं होगा। और कर्मों की गठरी लाद के ले जाओगे वो अलग। तन से सेवा और धन से दान। तुम्हें यदि दान धन मिला हुआ है अपनी कमाई से, चाहे पैतृक, तो उस धन को संत पुरुषों की शरण में देखो, धर्म में लगा दो। ऐसे विरक्त ब्रह्मचारी संतों की सेवा में लगा दो, जो आपका धन अनंत गुना होके और वो आपको ही मिलेगा। कभी ये भूल मत करना कि हम किसी संत को धन दे रहे हैं। संत तो बैंक के मैनेजर की तरह होते हैं। जमा रुपए करने जाते हो क्या मैनेजर को मिलते हैं? मैनेजर तो सिर्फ आपका नाम चढ़ाता है और जब जाओगे विद ब्याज के आपको वो दे दिए जाएंगे। इसी तरह संत उस मैनेजर की तरह हैं, दान आप कर रहे हो, आपके खाते में वो चढ़ाते जाते हैं। और जब आप चाहोगे कि धर्म के जहाज लाद आगे को हकाए देव, वक्त पड़े तभी जात खिन गिनवाए ले। ये दान के जहाज इस जन्म में धीरे धीरे अपनी कमाई में से कुछ धन धर्म में लगाते रहिए और अगले समय में आपको ही मिल जाएगा। तन से सेवा, धन से दान और मन से ध्यान। इस मन को, मन के ऊपर हजारों साखियां हैं, भजन हैं सतगुरु कबीर साहब के। ये सतगुरु कबीर से कबीर के विचारों का ये मंच है। सतगुरु कबीर के विचारों को समझने के लिए थोड़ा धैर्य और बुद्धि का काम है, विवेक का काम है, तब समझ पाओगे। इस मंच पे कोई कहानी किससे नहीं सुनाए जाते हैं। जो राजा महाराजा द्वापर त्रेता में होके और चले गए, उनकी कहानी नहीं सुनाई जाएगी। इस मंच पे स्वयं आपकी कहानी सुनाई जाती है। यदि प्रेम से सुनो तो आपके जीवन की घटनाएं सुनाई जाती हैं। इस मन को हम कैसे निर्विचार करें, कैसे मन को हम शुभ कर्मों में लगाएं, कैसे इस मन को संतों की शरण में लगाएं, कैसे इस मन को सत्संग में लगाएं। कहा गया है कि करत करत अभ्यास जड़मत होत सुजान, रसरी आवत जात ही सिल पर पड़त निशान। बराबर बराबर अभ्यास करने पर ये मन आपके अनुकूल चलने लगता है। ये मन फिर आपको अपने अनुकूल नहीं चलाता। सदगुरु कबीर साहब ने कहा है कि मन की तरंग मार ले, बस हो गया भजन, आदत बुरी सुधार ले, बस हो गया भजन, मन की तरंग मार ले। इस मन को मन के अनुरूप चला चला के इसे सबल मत बनाइए। ये मन अंतःकरण का है, इस मन को सदगुरुदेव के चरणों में लगा दो। मन मर जाए, मन शांत हो जाए और मन निर्विचार जिस क्षण हुआ, धीरे धीरे कर्म आपके खत्म हो जाएंगे। आप एक शुद्ध पवित्र मानव होकर और मुक्ति मोक्ष की राह पकड़ लोगे। मैं अपनी वाणी को इन्हीं शब्दों के साथ विराम देते हैं। बोलिए सदगुरु कबीर साहब की।